नमस्कार दोस्तों, इस पर्टिकुलर वीडियो में मैं जो online form related, online form जो भी बच्चे भरे हैं, जो भी स्टूडेंट्स भरे हैं, किसी किसी को फॉर्म भरते समय कुछ मिस्टेक्स हो गया है, किसी का ऑब्टेन मार्क्स में गलत भर दिया है, भरना चाहिए कुछ कुछ गलत भर दिया है। अधिकतर तो सीबीएसई वाले बच्चों को दिक्कत हो जाता है कि वो सीजीपीए से पास रहते हैं टेंथ में, और जब वो ऑब्टेंड मार्क्स और फाइनल मार्क्स से फिल करते हैं तो वहाँ पर हो सकता है कभी कभी सीजीपीए आता है, कभी सीजीपीए नहीं आता है टेन, तो वो क्या करते हैं कि 500 भर दिए हैं, मतलब फाइनल मार्क्स से टोटल मार्क्स में। ऐसे ही मतलब थोड़ा छोटी मोटी दिक्कत बहुत सारे बच्चों को, किसी का मोबाइल नंबर में एरर हो गया है, किसी का नाम में गलती हो गया है, डेट ऑफ बर्थ में गलती हो गया है, कोई नंबर, कोई सर्टिफिकेट नंबर देने में गलती कर दिया है, तो उसके विषय में हम थोड़ा बात करना चाहते हैं। बहुत सारे बच्चे कमेंट कर रहे थे कि क्या करें, आप क्या करें। तो देखिए इसमें लिखा हुआ है करेक्शन से रिलेटेड बातचीत सब जो लिखा हुआ है इंस्ट्रक्शन में देख लेते हैं। थोड़ा बहुत इंस्ट्रक्शन आप सब भी अपने bpsc के वेबसाइट से अपलोड कर लीजिए और अच्छे से इंस्ट्रक्शन को कम से कम अच्छे से पढ़ लीजिए। जो भी नोटिफिकेशन दिया हुआ है ये सारी दुविधा जो आपका अपने आप दूर हो जाएगा बच्चे। ठीक है, तो देखते हैं। देखिए उक्त एडिट करने की तिथि के बाद करेक्शन का तिथि, तिथि डेट आएगा। करेक्शन अभी तो बच्चे सिर्फ फॉर्म भरा रहा है, जो 12 तारीख तक, शायद 12 फरवरी या 10 फरवरी तक है, जो भी है, जो भी जो लास्ट डेट होगा फॉर्म भरने के बाद, उसके बाद करेक्शन करने का ही डेट आता है। करेक्शन करने का डेट आएगा 24 फरवरी तक, तो लास्ट डेट है बच्चे स्पीड पोस्ट करने का, तो बहुत ज़्यादा टाइम रहता है, एक से दो दिन में स्पीड पोस्ट हो जाता है, आप बिहार के किसी भी कोने में होंगे तो। तो मतलब जो भी जो लास्ट डेट होगा ऑनलाइन फॉर्म भरने का, जो भी लास्ट डेट है, शायद 12 है या 10 फरवरी जो भी हो, तो उसके बाद करेक्शन का डेट आएगा, आता है। आप सब bpsc के वेबसाइट से जुड़े रहेंगे, वहाँ आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। नहीं तो अगर आता है तो बच्चे तो मैं भी बताऊंगा, जो भी बच्चे हमसे जुड़े हुए हैं हम बताएंगे। अगर करेक्शन का डेट आता है तो निश्चित आपको बताएंगे। ठीक, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं। जिसको दिक्कत हो गया है तो देखिए क्या क्या सुधार सकते हैं, क्या क्या नहीं सुधार सकते हैं, उसी के बारे में हम बात करते हैं। देखिए सुधार या परिवर्तन हेतु प्राप्त बिंदु, इसमें क्या क्या है कि आवेदक का नाम, जो भी एप्लीकेंट है उनका नाम, पिता का नाम, माता का नाम, पति का नाम, जन्मतिथि, जेंडर, आधार संख्या, जाति, आरक्षण कोटि, भूतपूर्व सैनिक, बिहार राज्य के सरकारी सेवक, स्वतंत्रता सेनानी, दिव्यांग, पत्राचार का पता, अस्थायी पता, अन्य डाटा। इसके अलावा फ़ोटो, किसी को फ़ोटो में दिक्कत हो सकता है या पुराना फ़ोटो डाल दिया है, इसमें स्पष्ट लिखा हुआ है कि आपका करंट फ़ोटो होना चाहिए। पुराना फ़ोटो ज़्यादा मतलब एक दो तीन साल पुराना फ़ोटो मत डालिए बच्चे, मतलब 22 का है तो 21 का आप डाल सकते हैं, ज़्यादा पुराना मत डालिए। 22 का फ़ोटो खिंचा सकते हैं, नया नया फ़ोटो होना चाहिए। बहुत सारे बच्चे तो बहुत पुराना फ़ोटो एकदम बच्चा वाला डा-, डाल देते हैं, कंजूसी करने में सब माहिर है। हस्ताक्षर सिग्नेचर में अगर कोई गलती हो गया हो, शैक्षणिक योग्यता अधिकतर को educational qualification में गड़बड़ हो गया है, वही जो टेंथ ट्वेल्थ का मार्क्स जो भरते हुए उसमें गलती हो गया है, इत्यादि के परिवर्तन या सुधार के संबंध में अगर इस समय अगर किसी को सुधार करना है, जितना हम यहाँ पर देखे थे बच्चे डाटा, तो यहाँ आगे लिखा हुआ है, देखिए आयोग का क्या निर्णय है इस विषय में। ऑनलाइन आवेदन के दौरान एडिट की प्रक्रिया पूर्ण हो जाने के बाद, ऑनलाइन आवेदन के दौरान जब मतलब जब मतलब करेक्शन का डेट आएगा, करेक्शन का डेट आएगा, एडिट करने के लिए आएगा बच्चे, और जितना अभी ये सब हम लोग देखे थे, जो भी कैटेगरी यहाँ पर हम देखे थे, उस सब में एडिट करने के बाद उसकी प्रक्रिया यदि पूरी हो जाती है तो किसी भी तरह के परिवर्तन एवं सुधार के अभ्यावेदनों पर विचार नहीं किया जाएगा। मतलब करेक्शन का डेट यदि आता है, आएगा ही, ऐसी चिंता करने वाली बात नहीं। करेक्शन का डेट आता है, सब फॉर्म के बाद करेक्शन का डेट आता है। जो बीच में जो गैप है बारह से लेकर चौबीस तक, इस बीच में करेक्शन का डेट आएगा चौबीस तक, तो लास्ट नहीं मतलब आपको लगभग सत्रह तक तक डेट आएगा, ठीक, बारह के बाद से सत्रह तक तक डेट रहेगा। इस बीच आप करेक्शन करके तुरंत आप फिर से आप भर सकते हैं, मतलब स्पीड स्पीड पोस्ट कर सकते हैं। तो दोबारा मत कीजिएगा, एक ही बार कीजिएगा। तो वही है कि जब करेक्शन का डेट आएगा, एक बार आप इन सब चीज़ों में जन्म तिथि हो, लिंग हो, शैक्षणिक योग्यता हो, जो भी हम यहाँ देखे थे, माता का नाम, पिता का नाम, अपना नाम, जेंडर, परमानेंट एड्रेस, या इस समय कोई एड्रेस वगैरह सब था, फोटो वोटो में अगर एक बार एडिट कर दिए, चेंज कर दिए, तो दोबारा आप उस पर नहीं हो सकता। मतलब एक ही बार करेक्शन एक ही बार कर सकते हैं, गलती को एक ही बार सुधारा जा सकता है। फिर है आवेदन की प्रक्रिया पूर्ण होने तक आवेदक द्वारा भरे गए डाटा को अंतिम समझा जाएगा। मतलब फाइनल जो सबमिट कर दीजिएगा आप करेक्शन के बाद, तो फिर उसके बाद करेक्शन नहीं कर सकते हैं। उम्मीदवार द्वारा भरे गए डाटा और उनके द्वारा प्रस्तुत प्रमाण पत्र कागजात में कोई भिन्नता आती है तो उनकी उम्मीदवारी रद्द कर दी जाएगी। तो उस, उस ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के समय वहाँ जो आप करेक्शन कीजिएगा उसमें अगर कोई बदलाव आता है और आपका ओरिजिनल में कोई अगर चेंजेज रहता है, मतलब सब चीज़ सेम होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए। जैसे टेंथ के मार्कशीट में डेट ऑफ बर्थ कुछ और है, आधार कार्ड में डेट ऑफ बर्थ कुछ और है, तो ये मतलब डिफरेंसेस नहीं होना चाहिए। अगर ऐसी होती है स्थिति आती है तो कैंडिडेचर रद्द कर दी जाएगी। देखिए किसमें एडिट नहीं कर सकते हैं, मोबाइल ईमेल में परिवर्तन सुधार के संबंध में। अगर मोबाइल नंबर कोई गलती डाल दिया है, पिताजी का नंबर डाल दिया है, या मतलब गलत नंबर डाल दिया है, किसी और का नंबर डाल दिया है, ईमेल आईडी आपका बंद है वो वाला डाल दिए है, तो अभी तो फिलहाल हो सकता है काम चल जाए, लेकिन इसको आप बदल नहीं सकते हैं। इसके संबंध में क्या है कि एक बार रजिस्ट्रेशन हो जाने के बाद, अभी जो आप रजिस्ट्रेशन कीजिएगा तो मोबाइल नंबर ईमेल वहाँ वेरिफिकेशन हो जाता है, तो एक बार रजिस्ट्रेशन होने के बाद सुधार परिवर्तन या सुधार संभव नहीं है। तो करेक्शन का जो डेट भी आएगा ना बच्चों, उसमें आप मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी को चेंज नहीं कर सकते हैं। मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी को कभी भी चेंज नहीं किया जा सकता है, ठीक, चाहे करेक्शन का डेट आ रहा है फिर भी। उक्त संबंध में परिवर्तन के अनुरोध पर विचार नहीं किया जाएगा, ठीक। तो मोबाइल और ईमेल आईडी में आप एडिट नहीं कर सकते हैं, करेक्शन नहीं कर सकते हैं। एक से अधिक आवेदन करने या भरने के संबंध में कोई कोई बच्चा क्या करता है कि ईमेल आईडी या कुछ गलत हो गया तो दोबारा फॉर्म भर देता है, मतलब डबल कर, ऑनलाइन फॉर्म कर देता है, आवेदन कर देता है। तो उसके संबंध में देखिए, रजिस्ट्रेशन में गलत विवरण अंकित हो जाने की स्थिति में, अगर रजिस्ट्रेशन में कुछ गलत आप दे दिए हैं कि आवेदन करने की अंतिम तिथि के पूर्व आवेदक रजिस्ट्रेशन को रद्द कर सकता है। मतलब कि रजिस्ट्रेशन को आप कैंसिल कर सकते हैं, अगर कुछ मिस्टेक्स हो गया है तो भारी मिस्टेक्स हुआ है तब कैंसिल कीजिएगा ना, नहीं तो करेक्शन का डेट तो आएगा ही। देख लिए मैक्सिमम चीज़ में आप करेक्शन कर सकते हैं मोबाइल और ईमेल आईडी को छोड़ के। तथा उसी मोबाइल या ईमेल को दूसरा रजिस्ट्रेशन और नई सीरीज से परीक्षा शुल्क का भुगतान कर पूर्ण कर सकता है। उसी ईमेल आईडी उसी नंबर से आप दोबारा फिर से फॉर्म भर सकते हैं। वैसी स्थिति में पूर्व में किया गया परीक्षा शुल्क का भुगतान वापस नहीं किया जाएगा। अगर ऐसी स्थिति आती है कि दोबारा आपको फॉर्म भरना पड़ रहा है, दोबारा रजिस्ट्रेशन करना पड़ रहा है और पहली बार आप पेमेंट कर दिए थे तो दूसरी बार वो पेमेंट वापस नहीं आएगा बच्चे, दूसरी बार भी आपको पेमेंट करना ही पड़ेगा। आवेदन की प्रक्रिया समाप्त होने या बाद में अगर किसी अभ्यर्थी दो या दो से अधिक आवेदन प्राप्त होते हैं, ऐसी स्थिति में उनके सभी आवेदन पत्रों को अस्वीकृत, अस्वीकृत करते हुए उनका अभ्यर्थी, अभ्यर्थित्व रद्द कर दिया जाएगा, मतलब कैंडिडेचर रद्द कर दिया जाएगा। अगर मान लीजिए कोई बच्चा दो एप्लीकेशन डाल देता है तो दोनों उसका रद्द हो जाएगा, पहला को कैंसिल करना ही पड़ेगा, उसके बाद ही आप दूसरा भर सकते हैं, तो एक ही माना जाएगा। एक से अधिक आवेदन प्राप्त करने के होने की स्थिति में किसी अभ्यर्थी द्वारा एक से अधिक आवेदन प्राप्त भरने जाने की स्थिति में उनके सभी आवेदन पत्रों का अस्वीकृत करते हुए उनका मतलब कैंडिडेचर रद्द किया जा सकता है। तो आप देख लिए कि किस किस चीज़ में आप करेक्शन कर सकते हैं, करेक्शन का डेट आएगा, जो भी बच्चे हमसे जुड़े रहेंगे, अगर आता, आता है डेट तो बच्चे बता ही देंगे, नहीं तो आप भी bpsc की वेबसाइट पर जाके चेक कर सकते हैं। दस, दस फरवरी अभी बहुत टाइम है हमें, आप चेक करते हैं, एक से दो बार bpsc की वेबसाइट पर जाइएगा, वहाँ सीधे आता रहता है डेट वाइज डेट वाइज सब चीज़ उसका नोटिफिकेशन आते रहता है, तो वहाँ से आप देख सकते हैं। ठीक, तो चिंता करने वाली बात नहीं है, मैक्सिमम चीज़ आप एडिट कर सकते हैं। और देखते हैं उम्मीदवार का, उम्मीदवार का नाम, जन्मतिथि, कोटि, परीक्षा शुल्क इत्यादि से संतुष्ट होने के उपरांत ही ऑनलाइन परीक्षा शुल्क जमा करेंगे। मतलब जब पहली बार आप रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो सब चीज़ एक बार अच्छे से खुद से प्रीव्यू करने का तो ऑप्शन आता है, बच्चे प्रीव्यू कर ले सब चीज़, गड़बड़ कैसे हो जाता है बच्चे से आप खुद जानते होंगे, हो सकता है धरफरी में। ऑनलाइन आवेदन में अंकित ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर तथा यूज़र नेम एवं पासवर्ड को सुरक्षित रखना आवेदक की जिम्मेवारी होगी। इसे वह अंतिम परीक्षा फल प्रकाशन तक सुरक्षित रखेंगे। आवर्ती ऑनलाइन आवेदन भरने के क्रम में अपने ही कार्यरत मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी अंकित करेंगे। किसी भी परिस्थिति में किसी अन्य मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी, मतलब अपना मोबाइल नंबर होना चाहिए, अपना ईमेल आईडी होना चाहिए। मात्र रजिस्ट्रेशन और परीक्षा शुल्क का भुगतान करने से ही यह नहीं माना जाएगा कि अभ्यर्थी द्वारा पूर्ण रूप से ऑनलाइन आवेदन भर लिया गया है। मतलब सिर्फ रजिस्ट्रेशन कर दिए या पेमेंट कर दिए, पेमेंट के बाद ही ऑप्शन आता है बहुत सारा educational qualification, तो बाद भी भरना पड़ता है, तो पेमेंट के बाद भी आपको फॉर्म फिल करना पड़ेगा, तब आपका मतलब माना जाएगा। आगे और देखते हैं, देखिए दोस्तों आगे अभी भी बहुत सारे बच्चों को कन्फ्यूजन है कि कौन सा हमको मतलब मार्कशीट डालना है कि सर्टिफिकेट डालना है, ग्रेजुएशन का, ट्वेल्थ का, डिप्लोमा का, बहुत सारे बच्चों को अभी भी कन्फ्यूजन है। निम्नलिखित प्रमाण पत्रों को स्वाभिप्रमाणित प्रतियां अनुलग्नक के रूप में क्रमवार अवश्य संलग्न करें। मतलब जो भी आप ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करेंगे उसके बाद जो फॉर्म वो निकलेगा, रजिस्ट्रेशन के बाद जो निकल फाइनल प्रिंट आउट निकलेगा उसके साथ क्या क्या डालना होगा। तो कुछ नहीं, हम जैसे बताए थे अगर कोई ईबीसी स्टूडेंट है, ईबीसी, ईबीसी कैटेगरी का है तो उसको क्या क्या डालना पड़ा, एक तो उसको मैट्रिक का डालना पड़ा, ठीक, मैट्रिक उसके साथ ऐड करना पड़ा, मैट्रिक इंटर भी नहीं बचे, ग्रेजुएशन इंटर भी नहीं, सिर्फ मैट्रिक का मतलब मार्कशीट डाला हो, जीरोक्स कॉपी, ग्रेजुएशन का, मैट्रिक के बाद ग्रेजुएशन का एक अपना N C L, E B C का जो N C L certificate non creamy layer, मतलब बस ये तीन, अगर ई बी सी कैटेगरी का है तो ठीक। और यहाँ तो बहुत सारा लिखा हुआ है, यहाँ जो हम अभी ऑप्शन पढ़ेंगे ए बी सी डी, यहाँ तो बहुत सारा लिखा हुआ है, वो सबके लिखा हुआ है, सभी स्टूडेंट के लिए लिखा हुआ है। लेकिन कोई स्टूडेंट ई बी सी का है, ई बी सी कैटेगरी का है तो उसको सिर्फ मैट्रिक का मतलब स्पीड पोस्ट मैट्रिक का भी सर्टिफिकेट करना पड़ेगा, सर्टिफिकेट मतलब मार्कशीट जो भी है, ग्रेजुएशन का मार्कशीट हो या सर्टिफिकेट हो या प्रोविजनल सर्टिफिकेट जो हो वो, और एक ई बी सी सर्टिफिकेट, बस तीन ही सर्टिफिकेट उसको ऐड करना पड़ता है। यहाँ देखते हैं मैट्रिक का प्रमाण पत्र, मैट्रिक का जो ओरिजिनल सर्टिफिकेट है उसका जीरोक्स कॉपी आप डाल सकते हैं, मार्कशीट भी हो सकता है, ठीक। फिर बी में है विज्ञापन का कंडिका तीन शैक्षणिक योग्यता के अनुरूप, जो भी शैक्षणिक योग्यता है बच्चे, इंटर का तो शायद लेता भी नहीं है, ग्रेजुएशन का ले रहा है, तो ग्रेजुएशन का किसी के पास मार्कशीट है, किसी के पास सर्टिफिकेट है। देखिए जो 19 से पहले पास किया हो, 2019 से पहले पास किया हो तो उनके पास वो सर्टिफिकेट भी होगा, लेकिन 2019 के बाद पास किया हो तो उनके पास सर्टिफिकेट शायद नहीं होगा। 20-21 वाले के पास तो बिल्कुल होगा ही नहीं, ठीक। तो जिनके पास है दोनों, तो दोनों, क्योंकि ऑनलाइन फॉर्म जो भरेंगे तो आपको सर्टिफिकेट नंबर या मार्कशीट नंबर या सीरियल नंबर डालना पड़ेगा, तो वो डालिए। और अगर दोनों भरते हैं, दो ऑप्शन रहता है, एक तो ग्रेजुएशन का सर्टिफिकेट का भी या ग्रेजुएशन का मार्कशीट का भी, ठीक। तो ग्रेजुएशन का सर्टिफिकेट है तो ग्रेजुएशन का सर्टिफिकेट भी डालिए, ग्रेजुएशन का मार्कशीट है ग्रेजुएशन का मार्कशीट भी डाल दिए, दोनों है तो दोनों डाल दिए, एक है तो कोई एक है तो एक ही डालिए, कोई दिक्कत नहीं है। जिसका नंबर यहाँ डालिएगा, सर्टिफिकेट नंबर डालिएगा या मार्कशीट नंबर या सीरियल नंबर डालिएगा, उसी को आपको जीरोक्स करके एक स्पीड पोस्ट में भी भेजना पड़ेगा। फिर अनुसूचित जाति का कोई S C S T candidate है तो उसको उम्मीदवारों के लिए जाति प्रमाण पत्र, जो जाति प्रमाण पत्र है उसका एस सी एस टी का वो डालना पड़ेगा। और अनुसूचित जाति या जनजाति के लिए ही सिर्फ है ये निवास प्रमाण पत्र जो है, अस्थायी निवास प्रमाण पत्र डोमिसाइल सर्टिफिकेट सी ये सिर्फ अनुसूचित एस सी एस टी के लिए ही है, वही स्टूडेंट इसको भी ऐड करेंगे।
कोई अत्यंत पिछड़ा वर्ग है या पिछड़ा वर्ग उम्मीदवारों के लिए क्रीमी लेयर परिमाण, क्रीमी लेयर मतलब नॉन क्रीमी लेयर आपका सर्टिफिकेट डालना पड़ेगा ओबीसी वाले बच्चों के लिए जिनका बना हुआ है, डालना ही है, कंपलसरी है। जो भी ओबीसी है, ईबीसी में है, उनको तो नॉन क्रीमी लेयर तो लगता ही है, बीसी वन वाले को तो उनको तो ऐड करना कंपलसरी है। ठीक है बच्चों, जो मतलब डिसेबल्ड हैं उनको अपना डिसेबिलिटी वाला सर्टिफिकेट डालना पड़ेगा। कोई स्वतंत्रता सेनानी के फ्रीडम फाइटर के पोता पोती है उनको उसका सर्टिफिकेट डालना पड़ेगा। एज में रिलैक्सेशन कोई चाहता है तो उसका उसको सर्टिफिकेट डालना पड़ेगा। ई डब्ल्यू एस वाले बच्चे हैं तो उसको अपना सर्टिफिकेट ई डब्ल्यू एस का डालना पड़ेगा सर्टिफिकेट, ठीक है। वहाँ ऐड भी करना पड़ता है, स्पीड पोस्ट भी करना पड़ता है। एक बच्चे पूछ रहे थे कि स्पीड पोस्ट कैसे कहाँ से करना होगा, तो ये स्पीड पोस्ट आपको पोस्ट ऑफिस में जाइएगा, उसके आसपास कहीं इन्वेलप का दुकान मिल जाएगा, इन्वेलप ले लीजिएगा, एक इन्वेलप में सब चीज़ डाल के, और कहाँ भेजना है तो जब आप ऑनलाइन फॉर्म भरते हैं, जब आप ऑनलाइन फॉर्म भरिएगा तो वहीं पर जो प्रिंट आउट निकलता है उसी प्रिंट आउट में एक पेज में लिखा रहेगा टू और फ्रॉम। फ्रॉम वाले ऑप्शन में तो आपका नाम लिखा रहेगा जो एप्लीकेंट फॉर्म भरेंगे, और टू में कहाँ भेजना है ये भी लिखा रहता है। तो बस इसको फाड़ना है, वहाँ लिखा रहता है कि कृपया इसको फाड़ें, फाड़ के आप इसको चिपका दीजिएगा सबसे इन्वेलप के टॉप वाला पर, और स्पीड पोस्ट वाले पोस्ट ऑफिस में जाइएगा, उनको दीजिएगा, वो खुद आपको स्पीड पोस्ट कर देगा। ठीक है बच्चों, तो ये कुछ जानकारियाँ थी करेक्शन से रिलेटेड। अगर प्लीज़ अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे। इस चैनल पे हम bpsc से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन भी हो सकता है आगे डालेंगे आप, ये assistant public sanitary and waste management officer से रिलेटेड, ठीक है। तो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दे, लाइक कर दे। कोई अभी भी क्वेरी हो तो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा, हम सभी कमेंट का जवाब देते हैं। धन्यवाद दोस्तों।